Hello friends, welcome to my YouTube channel Teach to Learn. आज की इस वीडियो का हमारा topic है variation of conductivity and molar conductivity with concentration, जिसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि conductivity और Molar conductivity इन दोनों के ऊपर concentration के इंक्रीज़ और डिक्रीज़ करने के कारण कौन-कौन सी वेरिएशंस आती हैं। हम इस वीडियो में Conductivity के बारे में भी स्टडी करेंगे और Molar conductivity के भी बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे कि इन दोनों के ऊपर जो concentration है, जैसे कि concentration इंक्रीज़ करने से, concentration अगर हम इंक्रीज़ करेंगे तो डिल्यूशन जो क्या होती है वो क्या हो जाती है, डिक्रीज़ हो जाती है। तो इन दोनों फैक्टर्स के कारण जो इनकी Conductivity के ऊपर इफ़ेक्ट पड़ेगा उसके बारे में हम स्टडी करने जा रहे हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम शुरू करते हैं अपना topic, और इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आपको अच्छे से सारा topic समझ आ जाए। We have learn that electrolytic conductance decrease with increase in concentration और increase with increase in dilution. अब इसमें ये क्या कह रहे हैं कि हमें ये पता है जो इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस होती है वो क्या होती है, डिक्रीज़ हो जाती है जब हम concentration इंक्रीज़ करते हैं। और अगर हम concentration इंक्रीज़ करेंगे तो डिल्यूशन क्या हो जाएगी, अगर, अगर हम concentration इंक्रीज़ करेंगे तो डिल्यूशन कम होगी। और ये यहाँ पे ये कह रहे हैं कि इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस डिक्रीज़ होती है, मीन्स ये डिक्रीज़ हो जाती है जब concentration इंक्रीज़ होती है। तो ये, या फिर हम ये कह सकते हैं इंक्रीज़ होती है। इंक्रीज़ कब होगी, जब concentration क्या होगी, डिक्रीज़ होगी। और concentration डिक्रीज़ होने का मतलब क्या है, डिल्यूशन क्या हो रही है, इंक्रीज़ हो रही है। तो वही पे इन्होंने ये बात कही है कि इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस डिक्रीज़ होती है जब concentration इंक्रीज़ होता है, या तो हम ये कह सकते हैं इंक्रीज़ होती है जब डिल्यूशन इंक्रीज़ होता है, क्योंकि जब concentration डिक्रीज़ होगी तो डिल्यूशन तो इंक्रीज़ होनी ही है। अब ये बात तो हमें पता है, पर इसका कोई कारण है। कारण क्या है? This is because conductance of ions is due to the presence of ions in the solution. क्योंकि अब जो कंडक्टेंस हो रही है आयंस की वो किसके कारण हो रही है, क्योंकि उस आयंस में, उस सॉल्यूशन में क्या प्रेजेंट है, आयंस प्रेजेंट है सॉल्यूशन के अंदर। और हमें पता है जितने ज़्यादा नंबर ऑफ आयंस होते हैं उतनी ही ज़्यादा क्या होती है, कंडक्टेंस होती है।
As with dilution more ions are produced in solution, so conductance also increase on dilution. अब हमें ये भी पता है कि अगर हम किसी भी चीज़ को जितना ज़्यादा डिल्यूट करते जाएंगे, जितना ज़्यादा डिल्यूट करेंगे उतने ही ज़्यादा आयंस प्रोड्यूस होंगे सॉल्यूशन में, और जितने ही ज़्यादा आयंस प्रोड्यूस होंगे उतनी ही ज़्यादा क्या होगी, कंडक्टेंस भी इंक्रीज़ होगी। इसी कारण कंडक्टेंस क्या होती है, इंक्रीज़ होती है ऑन डिल्यूशन। ये बात होगी इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टेंस की। अब हम देखते हैं कि जो आगे क्या है, बोथ स्पेसिफिक Conductivity और Molar conductivity, जिनके बारे में हमारा topic है, इनमें भी क्या होता है, ये भी क्या करते हैं, concentration ऑफ electrolyte के कारण इनकी भी जो conductivity है वो क्या होती है, चेंज होती रहती है। However conductivity of electrolyte decrease with decrease in concentration both for weak and strong electrolyte, whereas molar conductivity decrease with increase with decrease in concentration. यहाँ पे वो क्या कह रहे हैं स्पेसिफिक Conductivity और Molar conductivity के बारे में कि जो conductivity है electrolyte की वो क्या होती है, डिक्रीज़ हो जाती है जब concentration क्या होता है, डिक्रीज़ होता है। इसका मतलब इसे हम दूसरी भाषा में क्या कह सकते हैं कि electrolyte की conductivity डिक्रीज़ हो जाती है जब डिल्यूशन क्या होता है, इंक्रीज़ हो जाता है, क्योंकि concentration डिक्रीज़ कर रहा है, इसका मतलब क्या है, डिल्यूशन इंक्रीज़ हो रहा है, इंक्रीज़ डिल्यूशन, डिल्यूशन इंक्रीज़ हो रहा है। और ये क्या होता है, सेम होता है वीक और strong electrolyte के लिए, दोनों के लिए यही कंडीशन अप्लाई होती है कि conductivity electrolyte की डिक्रीज़ होनी ही होनी है, चाहे कोई weak electrolyte है या strong electrolyte है। अगर concentration डिक्रीज़ होगा या फिर हम ये कह सकते हैं कि डिल्यूशन इंक्रीज़ होगी। पर जो Molar conductivity है उसमें ऐसा नहीं होता, उसमें क्या होता है, उसकी conductivity इंक्रीज़ होती है विद डिक्रीज़ इन concentration, या फिर हम ये कह सकते हैं इंक्रीज़ इन डिल्यूशन। अभी हमने यहाँ पे ये पढ़ा कि conductivity डिक्रीज़ होती है डिल्यूशन इंक्रीज़ करने के कारण या फिर concentration डिक्रीज़ करने के कारण, पर ऐसा होता क्यों है, तो उसको हम एक इजी लैंग्वेज में इस डेफिनेशन से समझ सकते हैं। ये एक डेफिनेशन है उसकी, ये इजी लैंग्वेज में हम ये समझ सकते हैं कि डिक्रीज़ क्यों होती है जब डिल्यूशन हम इंक्रीज़ करते हैं, क्योंकि बाकियों में तो क्या हो रहा था, डिल्यूशन इंक्रीज़ करने के कारण नंबर ऑफ़ आयंस इंक्रीज़ हो रहे थे, नंबर ऑफ आयंस इंक्रीज़ हो रहे थे तो फिर कंडक्टेंस भी, conductivity भी क्या हो रही थी, इंक्रीज़ हो रही थी। बट यहाँ पे क्या है, उल्ट है इस conductivity में, electrolyte की conductivity में।
ऐसा होता क्यों है? देखिए यहाँ पे conductivity is the conductance of one metre cube of electrolytic solution. जो Conductivity है कंडक्टेंस में वो कैसे होती है, हम कैसे मेज़र करते हैं? One metre cube of electrolytic solution में मेज़र करते हैं। जैसे हम मान लें ये एक वन मीटर क्यूब है और यहाँ पे एक बीकर पड़ा है, इसमें one metre cube one metre cube में ऐसे डिवाइड किया हुआ है पूरे बीकर को। जो डिवाइड कर लिया, ये इसका एक कितना हुआ, वन मीटर क्यूब के इक्वल है। तो हम इसमें जो Conductivity है वो कैसे मेज़र करते हैं कि इस वन मीटर क्यूब में कितने नंबर ऑफ आयंस प्रेजेंट हैं। तो जितना ज़्यादा ये बीकर के अंदर सॉल्यूशन कंसनट्रेटेड होगा उतने ही ज़्यादा आयंस इस वन मीटर क्यूब के अंदर प्रेजेंट होंगे, तो उतनी ही ज़्यादा क्या होगी, Conductivity होगी। पर जब हम डिल्यूशन कर देते हैं, on dilution concentration of ions of electrolyte per metre cube of solution decrease हो जाता है, क्योंकि डिल्यूशन में ये क्या हो जाते हैं, खुले खुले आयंस हो जाते हैं, दूर दूर चले जाते हैं। तो इस एक मीटर क्यूब के एरिया में, पर मीटर क्यूब के एरिया में जो आयंस प्रेजेंट थे वो क्या हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाते हैं। इसी कारण therefore the conductivity decrease with dilution of electrolytic solution. इसी कारण जो Conductivity होती है वो क्या होती है, डिक्रीज कर जाती है with dilution of electrolytic solution, क्योंकि पर मीटर क्यूब पे जो आयंस प्रेजेंट होने चाहिए थे ज़्यादा कंसनट्रेटेड सॉल्यूशन में ज़्यादा प्रेजेंट होते थे, पर जब हमने उसे डिल्यूट कर दिया तो पर metre cube of पर मीटर क्यूब एरिए में जो आयंस थे उनकी जो concentration हुई वो क्या हो गई, कम हो गई। इसी कारण Conductivity भी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अब हम बात करेंगे Molar conductivity के ऊपर कैसे वीक और strong electrolytes का इफेक्ट होता है उसकी Conductivity के ऊपर। According to Debye Huckel Onsager equation, the molar conductance और molar conductivity of electrolytic solution change with change in concentration as shown below. जो डीबे हक्कल ओनसागर इक्वेशन के अकॉर्डिंग वो क्या कह रहे हैं, जो Molar conductivity है या फिर Molar conductance है वो हमें पता है चेंज करती है विद चेंज इन concentration. और इसके लिए उसने क्या किया था, डीबे हक्कल ओनसागर ने एक इक्वेशन दी थी। वो इक्वेशन क्या है, ये lambda M C is equal to lambda N naught minus A dot root C. अब यहाँ पे जो लैम्डा एम सी है उसका मतलब क्या है, molar conductance at some concentration C And lambda m naught का मतलब क्या है कि molar conductance at infinite dilution, या फिर हम ये कह सकते हैं ज़ीरो concentration, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो लिखा है। अगर इन्फानाइट लगा दे तो वो क्या हो जाएगा, इन्फानाइट डिल्यूशन। ए क्या है, कांस्टेंट है, और सी क्या है, concentration of electrolytic solution है। अब उन्होंने ये तो बता दिया कि concentration चेंज होने के कारण जो Molar conductance की conductivity है वो चेंज होती है। और इसके बाद हम इसमें ये देखेंगे कि strong electrolyte और weak electrolyte उन दोनों के कारण इसकी conductivity पे क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। तो in case of strong electrolyte सबसे पहले हम इसके बारे में देख लेते हैं, फिर हम इसकी ग्राफ को भी समझेंगे। Strong electrolyte get dissociated into its ions, ions completely when put into water. अगर हम मान लें कि एक बीकर है, उसमें हमने क्या किया, strong electrolyte डाल दिया, इसके अंदर क्या है, strong electrolyte. और जो हमें पता है strong इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं वो अपने आयंस में कम्प्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं जब हम उन्हें वाटर में डालते हैं। As a result of as a result on further dilution number of ions does not gets increase in the solution, but the volume for the movement of ions gets increased. Therefore there is a small increase in molar conductance of electrolyte solution on dilution. अब यहाँ पे ये बात करी है कि concentration इंक्रीज और डिक्रीज करने से strong electrolyte पे क्या फ़र्क पड़ता है। अब जो strong electrolyte होते हैं वो तो पहले ही वाटर में डालते सारी अपने आयंस में कम्प्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं। फिर उन्होंने ये कहा है कि अगर हम इस strong electrolyte को और ज़्यादा डिल्यूट करेंगे, और ज़्यादा वाटर डाल के इसे और ज़्यादा क्या करेंगे, डिल्यूट कर देंगे, तो जो डिल्यूट करने से number of ions does not gets increase in the solution, क्योंकि नंबर ऑफ आयंस जो पहले ही क्योंकि अच्छे से डिसोसिएट हो चुके हैं तो और ज़्यादा नंबर ऑफ आयंस तो डिसोसिएट होने से रहे, पर नंबर डिसोसिएट आयंस, आयंस तो डिसोसिएट नहीं होंगे, पर क्या होगा, volume for the movement of ions gets increase, क्योंकि पहले इतने वॉल्यूम में मूव कर रहे थे और वाटर डालने के बाद इतना वॉल्यूम हो गया, तो जो वॉल्यूम हो गया वो क्या हो गया, इंक्रीज़ हो गया, इंक्रीज़ हो गया वॉल्यूम। वॉल्यूम इंक्रीज़ करने से there is a small increase in molar conductance of electrolytic solution on dilution. इसी कारण थोड़ा सा इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन की जो Molar_conductance है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज़ हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पे हमने ग्राफ बनाया है, ये concentration का ग्राफ है और ये Molar_conductance का। concentration क्या कर रहे हैं हम, कम कर रहे हैं, कम कर रहे हैं, इसका मतलब डिल्यूशन क्या हो रही है, ज़्यादा हो रही है। और strong electrolyte हमने एच सी एल के लिए यहाँ पे चेक किया है। concentration कम करेंगे तो डिल्यूशन क्या होगी, ज़्यादा होगी। डिल्यूशन ज़्यादा हो रही है तो हम अगर इसे एक इन्फानाइट मतलब जा एक इन्फानाइट डिल्यूशन देखें, इन्फानाइट डिल्यूशन पे देखें यहाँ पे, या फिर हम ये कहें कि ज़ीरो concentration पे देखें, तो ये एक इस पॉइंट पे मीट करेगा। इस पॉइंट पे मीट करने से हम ये देख रहे हैं कि जो ग्राफ है वो थोड़ा सा ही ऊपर गया है। इसका मतलब कि small increase in molar conductance होगा, ज़्यादा इंक्रीज नहीं होगा, क्योंकि strong electrolyte में आयंस पहले से ही ईजिली डिसोसिएट हो जाते हैं, कम्प्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं। इसलिए जब हम उसको ज़्यादा डिल्यूट करेंगे तो भी उस पर ज़्यादा कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इस अगर हम इसे इन्फानाइट डिल्यूशन या फिर ज़ीरो concentration पे देखेंगे तो ये हमारे पास एक वैल्यू आ जाएगी लैम्डा एन नॉट। ये कौन सी वैल्यू है, Molar_conductance at infinite dilution, या फिर हम इसे कह सकते हैं Molar_conductance at zero concentration. वही भी यहाँ पे लिखा भी है, when we extra plot the graph between lambda m and root c for solution of strong electrolyte, then it cuts the axis of molar conductance. As a result we get a value of molar conductance at zero concentration और infinite dilution. जैसे कि हमने देखा कि हम हमने जब ग्राफ को एक्स्ट्रा प्लॉट किया तो हमें एक वैल्यू मिल गई Molar_conductance की ज़ीरो concentration, या फिर हम ये कह सकते हैं इन्फानाइट डिल्यूशन पे। अब हम देखते हैं weak electrolyte पे डिल्यूशन का क्या फ़र्क पड़ता है। इसके लिए weak electrolyte does not get dissociated into its ions completely in solution, but on dilution its dissociation gets increase. अब जो weak electrolyte है, weak electrolyte का हमें पता ही है कि वो कम्प्लीटली डिसोसिएट नहीं होंगे अपने आयंस में जब वो सॉल्यूशन में होंगे। इसी कारण जब हमने उसे ज़्यादा डिल्यूट किया, जैसे कि हम इसमें बीकर ले लेते हैं, weak electrolyte है इसके अंदर, weak electrolyte तो पहले से ही कम्प्लीटली डिसोसिएट नहीं है। जब हमने इसको और ज़्यादा डिल्यूट करने के लिए वाटर डाला तो हम क्या देख रहे हैं कि जो डिसोसिएशन है वो क्या हो गई, इंक्रीज हो गई इसकी।
ज़्यादा नंबर ऑफ आयंस डिसोसिएट होना शुरू हो गए। As a result the number of ions gets increase in the solution, जिसके कारण क्या हुआ, नंबर ऑफ आयंस इंक्रीज होंगे, क्योंकि डिसोसिएशन हो रही है तो नंबर ऑफ आयंस तो इंक्रीज होंगे ही सॉल्यूशन में। Therefore molar conductance of electrolytic solution also gets increase with dilution. इसी कारण जो Molar_conductance है वो भी क्या हो गई, इंक्रीज हो जाएगी विद डिल्यूशन। जैसे कि हम यहाँ पे ग्राफ देखें, लैम्डा रूट सी और लैम्डा एम के बीच में बनाया है, तो जब हम concentration कम कर रहे थे, इसका मतलब डिल्यूशन ज़्यादा कर रहे थे, तो यहाँ पे क्या हुआ, जो Molar_conductance की वैल्यू है वो क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही थी। बट एक टाइम पे आके वो क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। इस टाइम पे आके एक concentration की वैल्यू पे वो वैल्यू क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। उसके बाद अगर हम जितना मर्जी वाटर उसके अंदर डालते जाएं उसकी कंडक्टेंस, Molar_conductance इंक्रीज नहीं होने वाली, आ, मतलब आ, उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, कांस्टेंट हो जाएगी। हम यहाँ पे देखते हैं क्या लिखा है, but when we extrapolate the graph between lambda m root C for weak electrolyte, weak electrolyte के लिए जब हम एक्स्ट्रा प्लॉट करते हैं graph, then it never cuts the axis of molar conductance. जैसे कि हम यहाँ पे देख ही रहे हैं कि ये Molar_conductance की एक्सिस को कट नहीं कर रहा है, जैसे उसने strong electrolyte के केस में कर लिया था। Therefore we never get the value of molar conductance at infinite dilution और zero concentration graphically for weak electrolyte. इसी कारण हम weak electrolyte के लिए Molar_conductance की वैल्यू हमें नहीं मिल पाएगी फॉर इन्फानाइट डिल्यूशन, या फिर हम ये कहें कि ज़ीरो concentration के लिए, क्योंकि वो वैल्यू इन्फानाइट डिल्यूशन और ज़ीरो concentration पे पहुंचती नहीं है और वो इस एक्सिस को, Molar_conductance की एक्सिस को कभी कट ही नहीं कर पाती है। और अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि अगर इसकी वैल्यू ग्राफिकली नहीं मिली है weak electrolyte के लिए Molar_conductance की, तो हम इसकी वैल्यू फाइंड कैसे करेंगे। इसके लिए हम नेक्स्ट टॉपिक में कोलार्श लॉ देखेंगे, उसके अकॉर्डिंग हम weak इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए Molar_conductance की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं। अब हम लास्ट में एक छोटा सा क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, वो भी इसी टॉपिक से रिलेटेड है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पेपरों में आ जाता है वन और टू मार्क्स में। क्वेश्चन क्या है, why molar conductance increase on dilution. हम वही पढ़ रहे थे कि डिल्यूशन के कारण जो Molar_conductance है वो इंक्रीज क्यों हो रहा है। हमने देखा, हमने केस डिस्कस किए strong electrolyte के लिए और weak electrolyte के लिए, दोनों के लिए, और दोनों में हमने ये देखा कि Molar_conductance इंक्रीज हो रही है।
Strong electrolyte में भले थोड़ी इंक्रीज हो रही है बट हो तो रही है, और weak electrolyte में तो हो ही रही थी। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है? Molar conductance का फॉर्मूला है lambda m is equal to kappa into V. Kappa क्या है यहाँ पे? Conductivity, और वी क्या है? वॉल्यूम। अब इसमें हम ये देखेंगे ऐसे इंक्रीज क्यों होता था। On dilution the conductivity of electrolytic solution decreases but the increase in volume of solution is much more than the decrease in conductivity. Dilution के कारण वो क्या कह रहे हैं, जो Conductivity थी इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन की वो तो क्या हो रही थी, डिक्रीज हो रही थी, क्योंकि यहाँ पे जो Molar conductance है वो इन दोनों का प्रोडक्ट है। इसका मतलब Molar conductance इन दोनों के प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड करेगा। पर जो ये Conductivity है वो तो डिल्यूशन के कारण क्या हो रही थी, डिक्रीज हो रही थी Molar conductance में। But the increase in volume of solution, पर जो डिल्यूशन के कारण वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा था वो क्या हो रहा था, is much more than the decrease in conductivity. वो ज़्यादा हो रहा था, इस Conductivity के डिक्रीज होने से भी दुगना ज़्यादा हो रहा था। जैसे कि अगर हम मान लें हमारे पास लैम्डा एम है और Conductivity क्या है, टू है, और जो वॉल्यूम है वो क्या हो रहा है, टेन है। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं जो Conductivity डिक्रीज़ हो रही है वो तो दो गुना हो रही है, बट वॉल्यूम जो इंक्रीज़ हो रहा है वो दस गुना हो रहा है। तो फिर ओवरऑल इफेक्ट किसका पड़ेगा, वॉल्यूम का पड़ेगा। इसीलिए Molar conductance इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन का क्या होता है, इंक्रीज होता है ऑन डिल्यूशन, क्योंकि increase in volume is much more than the decrease in conductivity. जो वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है वो ज़्यादा है Conductivity के डिक्रीज होने से भी ज़्यादा, इसीलिए जो फाइनल इफेक्ट होगा वो वॉल्यूम का होगा और लास्ट में Molar conductance इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन की इंक्रीज होगी ऑन डिल्यूशन। उम्मीद है आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.